Hello friends, welcome back to my channel crypto with Lalit. तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बीटीसी के चार्ट को एनालिसिस करेंगे एंड डिस्कस करेंगे कि अभी के लिए आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा प्राइस पैटर्न है guys exactly falling wedge channel move कर रहा है। आपको यहाँ पर जो चैनल दिखाई दे रही है गाइस ये हमारी फॉलिंग वेज चैनल है एंड यहाँ से आपको पता है कि आपको ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। आपको काफ़ी लोग बोल देते हैं कि ब्रेकआउट होगा, तो गाइस ऑब्वियसली बात है कि आपको ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, लेकिन आपको कोई ये बताने वाला होना चाहिए कि ब्रेकआउट ऊपर की ओर होगा कि नीचे की ओर होगा। अगर आपको कोई ये बता दे कि ब्रेकआउट ऊपर की ओर होगा तो गाइस आप लॉन्ग कर सकते हो। अगर आपको कोई ये बता दे कि ब्रेकआउट नीचे की ओर होगा तो आप शॉर्ट कर सकते हो। तो गाइस आपको हम एग्जैक्टली इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाले हैं कि ब्रेकआउट की पॉसिबिलिटी मैक्सिमम किस साइड में है। तो अभी आपके जो भी डाउट है कि लाइक अभी आपको बाई करना चाहिए कि वेट करना चाहिए, तो गाइस इस तरह के आपके जो भी डाउट है इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं, तो वीडियो को स्किप किए बिना एंड तक देखिए। Okay, let's start today's video. तो दोस्तों अभी हमने यहाँ पर बीटीसी का लाइव चार्ट ओपन करके रखा है, जिसमें टाइम फ्रेम हमने वन हॉर सेलेक्ट किया हुआ है। हम यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम जैसे कि वन हॉर, उसके बाद में फोर हॉर एंड सबसे लास्ट में वन डे के चार्ट पर एनालिसिस करेंगे। साथ में यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट इंडिकेटर यूज करने वाले हैं, जैसे कि स्टोकास्टिक आरएसआई, हमारे support line, resistance line and सबसे लास्ट में फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज करेंगे। लेकिन गाइस ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बात कंफर्म कर दूं कि हमने एक Telegram Channel बना के रखी है Crypto_with_Lalit नाम से। हम यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कॉइन का एनालिसिस डालते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो हमने यहाँ पर बीटीसी का अपडेट दिया था, इन गाइस हमने ऊपर यहाँ पर इथेरियम का अपडेट दिया था। तो इस तरह से हम यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कॉइन का एनालिसिस डालते हैं। इन अगर किसी का कोई पर्सनल डाउट हो तो वो भी सोल्व करते हैं। तो अगर आपको हमारे Telegram Channel में ज्वाइन होना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आपको उसी के थ्रू जाके ऐड होना है। तो अभी आपके जो भी डाउट है कि अभी आपको बाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो गाइस एग्जैक्टली हम वो डिस्कस कर लेते हैं। तो उसके लिए हमें लाइव चार्ट पर चलना होगा। तो अभी हमने यहाँ पर बीटीसी का चार्ट वन हॉर पर ओपन करके रखा हुआ है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा प्राइस पैटर्न है exactly falling wedge channel move कर रहा है। आपको यहाँ पर ऊपर ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही है। फ्रेंड्स हमने यहाँ पर रेजिस्टेंस पॉइंट मार्क करके रखा हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हो इसको इस पॉइंट पर रेजिस्टेंस मिला है, इस पॉइंट पर रेजिस्टेंस मिला है। इनके आपको यहाँ पर नीचे वाली ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही है, यहाँ पर भी हमने सपोर्ट पॉइंट मार्क करके रखा हुआ है। एंड एग्जैक्टली आप यहाँ पर देखिए थर्टी एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड पे फ्रेंड्स एग्जैक्टली thirty eight thousand three hundred पे जो हमारा प्राइस पैटर्न यहाँ पर सपोर्ट लेता है, आपको यहाँ पर माइनस सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है। एंड गाइस आप में से काफ़ी लोगों को डाउट होता है कि सर हमारा कैंडल की वीक है इसने नीचे टच किया है। तो फ्रेंड्स इसका रीजन भी मैंने अपने Telegram Channel पर डाला था। अगर आपने हमारी पोस्ट अच्छे से रीड की है तो आपको इसका रीजन पता होगा। बस हमने एग्जैक्टली इस पॉइंट पर आपको बोला था कि जो हमारा प्राइस है यहाँ पर रेजिस्टेंस लेगा एंड नीचे वाली ट्रेंड लाइन तक टेस्ट करेगा। वैसे अगर आपको बिलीव नहीं हो रहा तो आप हमारे Telegram Channel को देख सकते हो। वैसे हमने आपको यहाँ पर डायरेक्टली बोला था कि now it will take resistance from upper trend line.
तो गाइस एग्जैक्टली जो हमने आपको बोला था कि ये ऊपर वाली ट्रेन से रेजिस्टेंस लेगा एंड यहाँ पर रेजिस्टेंस लेकर नीचे वाली ट्रेन को टेस्ट करता है। एंड गाइस उसके बाद में आपको यहाँ पर टू ग्रीन कैंडल दिखाई दे रही है। तो अभी आपको गाइस यहाँ पर माइनस सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन इतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं है, क्योंकि गाइस जो हमारे सपोर्ट लाइन है वो भी इतने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं है। एंड अभी आप यहाँ पर वन होर चार्ट पे देखते हो तो गाइस जो हमारा स्टोकास्टिक आरएसआई है वो ओवरसोल्ड लाइन को टच करके रखा हुआ है। तो ये तो श्योर है कि अभी आपको यहाँ पर प्राइस इंक्रीज देखने को मिलेगा, लेकिन गाइस इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि हमने यहाँ पर फोर फोर के चार्ट को ओपन करके रखा हुआ है। तो आपको यहाँ पर अगर थ्री टू फोर कैंडल दिखाई देती है तो गाइस उसके बाद में ही आपको प्राइस इंक्रीज देखने को मिलेगा। आप में से काफी लोग क्या सोचते हैं कि अभी जैसे मैंने वीडियो पोस्ट किया है तो वीडियो पोस्ट करने के बाद में वन होर के बाद में टू होर के बाद में आपको प्राइस इंक्रीज देखने को मिले। गाइस ऐसा नहीं है, आपको फोर होर के चार्ट में ओनली वन कैंडल दिखने को मिलेगी। तो आप में से काफ़ी लोग इतना जल्दी करते हैं, तो गाइस इतना जल्दी मत कीजिए। जैसे कि आप यहाँ पर वन होर चार्ट पर देखते हो तो गाइस जो अभी हमारा स्टोकास्टिक आरएसआई है वो यहाँ पर ओवरबोट लाइन के पास में है, तो आपको थोड़ा प्राइस डिक्रीज देखने को मिलेगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर ब्रेकआउट गाइस फाइनली ऊपर देखने को मिलेगा। एंड गाइस I think आपको ये भी पता होगा कि जो हमारा फॉलिंग वेज पैटर्न है गाइस ये एक बुलिश का साइन होता है। अभी आपको यहाँ पर जो प्राइस है डाउन साइड में दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ पर फोर फोर चार्ट में स्टोकास्टिक आरएसआई से देखते हो तो गाइस जो हमारा स्टोकास्टिक आरएसआई में जो सिग्नल लाइन है, जो ब्लू लाइन है, रेड लाइन है, गाइस यहाँ पर एकदम कौन साइड दिखाई दे रही है एंड ये ओवरसोल्ड लाइन को टच करके रखी हुई है। तो गाइस यहाँ से आइडिया लगता है कि आपको यहाँ पर एक पंप देखने को मिलेगा एंड ब्रेकआउट ऊपर की ओर देखने को मिलेगा। तो गाइस आप इतना वरी मत होइए कि अगर अब आपको थोड़ा सा प्राइस डिक्रीज देखने को मिले thirty seven thousand six hundred तक, thirty seven thousand seven hundred तक, तो गाइस आपको पैनिक पाने की नीड नहीं है। आपको यहाँ पर फोर फोर चार्ट में गाइस ये बुलिश का साइन दिखाई दे रहा है स्टोकास्टिक आरएसआई में। तो गाइस यहाँ से आइडिया लगती है कि अगर आपने बाई नहीं किया है तो आपको थोड़ा डिप में गाइस इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बाई कर लेना चाहिए thirty seven thousand six hundred, thirty seven thousand seven hundred. In guys आप यहाँ पर वन डे के चार्ट पर देख सकते हो, हमने यहाँ पर वन डे के चार्ट पर भी बीटीसी का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। आप एग्जैक्टली यहाँ पर देखिए, हमने यहाँ पर टू हंड्रेड ईएमए की लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है। गाइस आपको जो व्हाइट वाली लाइन दिखाई दे रही है ये हमारे टू हंड्रेड ईएमए वाली लाइन है। गाइस अगर हमारे कैंडल की क्लोजिंग इससे नीचे होती है टू हंड्रेड ईएमए से नीचे, तो गाइस ये बेरिश का साइन होगा। अगर हमारे कैंडल की क्लोजिंग टू हंड्रेड ईएमए से ऊपर होती है तो गाइस आपको यहाँ पर सपोर्ट पॉइंट लेता हुआ दिखाई देगा। अभी फाइव थर्टी एम को गाइस आपको यहाँ पर कैंडल की क्लोजिंग दिखाई देगी। अभी नाइट के बाद में जैसे मॉर्निंग होगा उस टाइम पर गाइस आपको फाइव थर्टी एम को कैंडल की क्लोजिंग दिखाई देगी। अगर हमारे कैंडल की क्लोजिंग इससे ऊपर होती है तो फ्रेंड्स हमारी टू हंड्रेड ईएमए वाली लाइन सपोर्ट का काम करेगी। अगर हमारे कैंडल की क्लोजिंग टू हंड्रेड ईएमए से नीचे होती है तो टू हंड्रेड ईएमए वाली लाइन स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस का काम करने वाली है। तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए ट्रेडिंग करते हो तो गाइस स्टोकास्टिक आरएसआई ये बेरिश का साइन दे रहा है। इन अगर हमारे कैंडल की क्लोजिंग इस टू हंड्रेड ईएमए से नीचे होती है तो गाइस आपको वन वीक तक प्राइस डिक्रीज देखने को मिल सकता है। तो गाइस आपको डे की कैंडल की क्लोजिंग देखना है। अगर हमारे कैंडल की क्लोजिंग ऊपर होती है तो गाइस ये आपके लिए the best है बुलिश के साइन के लिए। अगर हमारे कैंडल की क्लोजिंग इससे नीचे होती है तो ये बेरिश का साइन होगा।
ओके गाइस, तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा। तो अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड करते हो तो आपको वन होर का चार्ट एंड फोर होर का चार्ट एनालिसिस करना है। जैसे कि आप यहाँ पर वन होर के चार्ट में देख सकते हो जो हमारा प्राइस पैटर्न है एग्जैक्टली फॉलिंग में चैनल मूव कर रहा है। तो यहाँ से तो श्योर है कि आपको यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पर स्टोकास्टिक आर से देखते हो तो गाइस यहाँ से आइडिया लगता है कि प्राइस थोड़ा डिक्रीज होगा, उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। क्योंकि फ्रेंड्स आप यहाँ पर फोर होर चार्ट में देखिए जो हमारा स्टोकास्टिक आर एस आई है वो ओवरसोल्ड लाइन को टच करके रखा हुआ। तो यहाँ से तो श्योर है कि आपको यहाँ पर क्रॉसओवर देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर जो सिग्नल लाइन दिखाई दे रही है उन दोनों का क्रॉसओवर होगा। तो अगर जब हमारी यहाँ पर ब्लू वाली लाइन रेड लाइन को नीचे से क्रॉस करती है, यहाँ पर इंटरसेक्शन दिखाई देता है आपको, तब आपको लॉन्ग कर देना है। साथ में गाइस आपको स्टॉप लॉस भी लगाना है। अभी आप में से काफ़ी लोग सोचते हैं कि यहाँ पर वन होर चार्ट में यहाँ पर हमें स्टोकास्टिक आर से बेस का साइन दे रहा है, तो हमारा प्राइस किस पॉइंट तक डिक्रीज हो सकता है। तो गाइस हमने यहाँ पर फोर होर चार्ट में फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करके रखा हुआ है, न्यू फिबोनाची रिट्रेसमेंट। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर हमारी जीरो पॉइंट फाइव वाली लाइन है, इन यहाँ पर जीरो पॉइंट सिक्स वन एट वाली लाइन है थर्टी सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड पे। गाइस एग्जैक्टली thirty seven thousand one seventy nine पे हमारी जीरो पॉइंट सिक्स वन एट वाली लाइन है। तो जहाँ तक मेरा आइडिया प्राइस इससे ज़्यादा डिक्रीज नहीं होने वाला। तो गाइस आपको ये चैनल फॉलो करना है एग्जैक्टली वन होर चार्ट में, आपको इसी के अकॉर्डिंग शॉर्ट करना है, लॉन्ग करना है। अगर आपको यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को मिलता है तभी गाइस आपको लॉन्ग करना है। आप में से काफ़ी लोग क्या सोचते हैं, exactly guys stochastic RSI follow करते हैं। गाइस आपको exactly pin point stochastic RSI follow नहीं करना है, आपको बस कंसिडर करना है स्टोकास्टिक आरएसआई मैकडी इंडिकेटर। जब आपको यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को मिलता है, साथ में स्टोकास्टिक आरएसआई भी इंडिकेट करता है एंड साथ में हमारा यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट भी गाइस इंडिकेट करता है, तभी आपको लॉन्ग करना है। यानी कि आपको साथ में डिफरेंट डिफरेंट इंडिकेटर जैसे कि हमारी स्टोकास्टिक आरएसआई एंड हमारे साथ में यहाँ पर ये गाइस जो आपको चैनल दिखाई दे रहा है, यहाँ पर अगर कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तभी आपको लॉन्ग करना है एंड साथ में आपको स्टॉप लॉस लगाना है। ओके गाइस, तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा। तो गाइस आज का वीडियो हमारा इतना था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तब इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you, thank you so much.